Hello friend, welcome to SD tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग आज मनोविज्ञान का पहला प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे, जो आपकी उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। कुल इसमें मोस्ट तीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे जो आपके एग्जाम के लिए तैयार किया गया है प्रैक्टिस सेट। तो प्रैक्टिस सेट को जरूर सॉल्व कीजिएगा और यहाँ से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, चिंतन ज्ञानात्मक पक्ष में होने वाली मानसिक क्रिया अथवा मनोवैज्ञानिक वस्तुओं के सापेक्ष मानसिक क्रिया है, यह परिभाषा किसकी है, यह कथन किसका है? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, रास का। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण परिभाषा है। और यहाँ पर एक चीज़ और देखने लायक है, अगर यहाँ पे ज्ञानात्मक की जगह पर श्रृंखलाबद्ध देता है, ठीक है, श्रृंखलाबद्ध पक्ष में होने वाली मानसिक क्रिया अथवा मनोवैज्ञानिक वस्तुओं के सापेक्ष मानसिक क्रिया, ये परिभाषा किसका है? तो जब वहाँ पे श्रृंखला लग जाएगा तो आप वैलेंटाइन को सही करेंगे। ठीक है, तो दो परिभाषा यहाँ से आप लोग जरूर तैयार कीजिएगा। यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। ठीक है, जब ज्ञानात्मक पक्ष कहेगा तो रास हो जाएंगे और जब श्रृंखलाबद्ध विचार कहेगा तो वैलेंटाइन हो जाएंगे। तो दोनों पॉइंट को अच्छे तरीके से याद रखिएगा। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, विशिष्ट व्यवहार तथा विचार के रूप में व्यक्तित्व को किसने परिभाषित किया? विशिष्ट व्यवहार तथा विचार को तो ये आलपोर्ट ने परिभाषित किया था। ठीक है, आलपोर्ट ने व्यक्तित्व को वर्ष 1937 में वातावरण के साथ अनूठे समायोजन के रूप में परिभाषित किया। बाद में 1961 में जो है इस परिभाषा में संशोधन करके जो है विशिष्ट व्यवहार तथा विचार के रूप में व्यक्तित्व को परिभाषित किया था। तो यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण ये भी परिभाषा है, तो डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, सामाजिक अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो सामाजिक अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो अल्बर्ट बंडूरा ने किया था। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये अल्बर्ट बंडूरा जो है ये अमेरिका के प्रसिद्ध सामाजिक मनोवैज्ञानिक थे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें सही हो जाएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन है, तुलनात्मक निर्णय का नियम संबंधित है। तुलनात्मक निर्णय का नियम संबंधित है, तो ये किससे संबंधित है? तो ये अभिवृत्ति से संबंधित है। यहाँ पे भी ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तुलनात्मक निर्णय का सिद्धांत अभिवृद्धि के मापन से संबंधित है और इसका प्रतिपादन जो है उन्नीस सौ सत्ताईस में उन्नीस सौ सत्ताईस में जो है थर्स्टन ने किया था। इसको भी आप लोग याद रखिएगा, थर्स्टन ने किया था, दिया था तुलनात्मक निर्णय का नियम जो अभिवृत्ति से संबंधित है। तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, अभिक्षमता होती है। अभिक्षमता कैसी होती है? तो अभिक्षमता जो है ये जन्मजात होती है। ठीक है, अभिक्षमता से तात्पर्य है किसी क्षेत्र में विशेष व्यक्ति की विशिष्ट योग्यता तथा विशिष्ट क्षमता से है, जो ये जन्मजात से होती है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गैरेट ने अभिप्रेरकों को कितने भागों में विभक्त किया है? अभिप्रेरकों को कितने भागों में विभक्त किया था गैरेट ने? तो यहाँ पे तीन भागों में विभक्त किया था। पहला कौन था? जैविक अभिप्रेरक। दूसरा कौन था? मनोवैज्ञानिक अभिप्रेरक। तीसरा कौन था? सामाजिक अभिप्रेरक। तीन भागों में अभिप्रेरकों को बांटा था किसने? गैरेट ने। तो सभी पॉइंट को याद रखिएगा, बी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्रो और क्रो ने सत्तर से कम बुद्धि लब्धि वाले बालकों को क्या कहा है? तो मंद बुद्धि बालक कहा है। ठीक है, सत्तर से कम बुद्धि लब्धि वाले बालकों को मंद बुद्धि बालक किसने कहा था? क्रो और क्रो ने। तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, परंपरागत तरीके से हटकर नवीन ढंग से सोचना चिंतन करना क्या कहलाता है? परंपरा से हट करके नवीन सोचना और चिंतन करना क्या कहलाता है? सृजनात्मकता कहलाता है। ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक किसको माना जाता है? तो विलियम वुंट को, डब्ल्यू वुंट या विलियम वुंट को जो है प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक माना जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और इन्होंने ही जो है जर्मनी के जिपलिंग विश्वविद्यालय में प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला स्थापित किया था। कब? अठारह सौ उन्यासी में। तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा। प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला स्थापित किसने किया था? विलियम वुंट ने। कब किया था? वो अठारह सौ उन्यासी में। कहाँ पे किया था? जर्मनी के जिपलिंग विश्वविद्यालय में। तो ये दो तीन पॉइंट है यहाँ से, इसको याद रखिएगा। सभी पॉइंट पूछे जा चुके हैं और पूछे जाने की संभावना भी है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गिलफोर्ड के अनुसार बुद्धि की बीमा है। बुद्धि की बीमा कौन कौन सी होती है? विषय वस्तु होती है, संक्रिया होती है, उत्पाद होता है, यानी सभी होता है। यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, जेपी गिलफोर्ड ने बुद्धि की संरचना के सिद्धांत सिद्धांत का प्रतिपादन किया और जिसके अनुसार जो है बुद्धि को तीन बीमाओं में बांटा था, विषय वस्तु, संक्रिया तथा उत्पाद। ठीक है, और परिणाम के परिप्रेक्ष्य त्रिविमीय रूप में देखा जा सकता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की विकास अवस्थाओं को निम्नमत दर्शाया जाए तो मानसिक संक्रिया की जटिलता का सही क्रम कौन सा होगा? तो जिन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत को कैसे बांटा था? पहले आया था संवेदी गामक अवस्था यानी पहला, उसके बाद पूर्व संक्रियात्मक अवस्था यानी ये हो जाएगा दूसरे नंबर पे। उसके बाद मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, फिर ये बड़ा होगा तीसरे से, फिर जो है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था ये बड़ा होगा चौथे से। तो यानी एक, दो बड़ा, फिर तीन बड़ा, फिर चार बड़ा। तो यहाँ पे आपका सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे चिन्ह भी आप लोग देखिएगा, ठीक है। सबसे बड़ा, सबसे पहला संवेदी गामक अवस्था, दूसरे पे पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, तीसरे पे मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और चौथे पे औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जेरोम ब्रूनर, ब्रूनर ने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अंतर्गत कितनी अवस्थाओं का उल्लेख किया है? जेरोम ब्रूनर, ब्रूनर ने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अंतर्गत जो है तीन अवस्थाओं की बात कही थी, ठीक है। कौन कौन से? क्रियात्मक अवस्था, दूसरा प्रतिबिंबात्मक अवस्था, तीसरा संकेतात्मक अवस्था। तीन अवस्थाओं की बात कही थी, तो यहाँ पे भी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार नैतिक विकास का दूसरा स्तर कौन सा है? पियाजे ने नैतिक विकास के तीन स्तरों का बात कही थी। पहला स्थान पे जो आता था वो था आपका नैतिक यथार्थता, ये पहले स्थान पे आ जाता है। दूसरे स्थान पे आता है आपका नैतिक समानता, ठीक है, यानी दूसरा जो पूछा है नैतिक समानता, तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। और तीसरा जो था नैतिक सापेक्षता था, ठीक है, ये नैतिक निर्णय इसमें नहीं था। यही तीन स्तर दिया था, पहले पे नैतिक यथार्थता था, दूसरा नैतिक समानता, तीसरा नैतिक सापेक्षता। तो दूसरा स्तर पूछा है तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस मनोवैज्ञानिक ने अपने सीखने के सिद्धांत में अर्थपूर्ण सीखने पर अधिक महत्व दिया? अर्थपूर्ण सीखने पर अधिक महत्व किसने दिया था? तो उसूबेल ने, ठीक है, यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। उसूबेल ने अपने सीखने के सिद्धांत में अर्थपूर्ण सीखने को अधिक महत्वपूर्ण बताया है और कहा है कि अर्थपूर्ण सीखने में जो है आत्मसातकरण महत्वपूर्ण होता है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भाषा कौशल के मुख्यतः कितने कौशल हैं? तो भाषा कौशल के मुख्यतः कितने कौशल होते हैं? तो चार होते हैं। कौन कौन से? सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, यही चार कौशल होते हैं ना। तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उस बालक की प्रकृति क्या होगी जिसकी मानसिक आयु चौदह वर्ष जबकि वास्तविक आयु दस वर्ष है? यानी बुद्धिलब्धि आपसे पूछ रहा है, तो बुद्धिलब्धि बराबर क्या होता है? मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो मानसिक आयु दिया है चौदह वर्ष बटे वास्तविक आयु दिया है दस वर्ष इंटू हंड्रेड, ठीक है, दस दहाइम सौ बराबर कितना हो गया? बुद्धिलब्धि एक सौ चालीस। एक सौ चालीस वाला बुद्धिलब्धि वाला क्या होता है? प्रतिभाशाली होता है। तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, गणित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो तार्किक चिंतन, ठीक है। राष्ट्रीय पाश्चर्या रूपरेखा जो 2005 के अनुसार जो है गणित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य विद्यार्थियों में तार्किक चिंतन की योग्यता विकसित करके उन्हें स्वयं से समस्या समाधान की तरफ ले जाना है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? सी। अगला क्वेश्चन है, शिक्षण प्रक्रिया में मुख्यतः कितने चरण होते हैं? तो शिक्षण प्रक्रिया में हफ एवं डंकन के अनुसार, हफ एवं डंकन के अनुसार, हफ एवं डंकन के अनुसार जो है शिक्षण प्रक्रिया में चार चरण इन्होंने बताया था। ए ऑप्शन सही जाएगा। कौन कौन सा? योजना बनाना, दूसरा निर्देशन, तीसरा मापन, चौथा मूल्यांकन। यही चार चरण बताए थे डफ एवं डंकन ने। तो ये भी पूछा जाता है कि किसने चार चरण की व्याख्या की है, तो डफ एवं डंकन ने। महत्वपूर्ण है आपके लिए, ए ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा का उद्देश्य है सर्वांगीण विकास है। शिक्षा का उद्देश्य मूल्यों का नहीं, सर्वांगीण विकास, इसमें सभी आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लैब विद्यालय संबंधित है। तो लैब विद्यालय किससे संबंधित है? प्रगतिशील शिक्षा से। लैब विद्यालय का विचार किसने दिया था? जॉन डीवी ने दिया था, ठीक है। तो इसको भी याद रखिएगा, यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक बालक की बुद्धिलब्धि पचासी है तो वह बालक कैसा है? तो इक्यासी से लेकर के नब्बे तक, इक्यासी से लेकर के नब्बे तक टर्मन के अनुसार मंदबुद्धि होता है, ठीक है। यहाँ पे सी डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। और सामान्य बुद्धि, सामान्य बुद्धि इक्यानवे से लेकर के जो है एक सौ दस, नाइन्टी वन से एक सौ दस, ठीक है। और अल्प बुद्धि इकहत्तर से अस्सी, जड़ बुद्धि सत्तर से कम, मंद बुद्धि इक्यासी से लेकर के नब्बे के बीच। ये सभी को याद रखिएगा, डाटा भी याद रखिएगा, डाटा बहुत बार पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे आपका इस प्रश्न के अनुसार पचासी पूछा है तो मंद बुद्धि हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मूल्यांकन त्रिकोण का भाग है, तो ये सभी है। यहाँ पे हो जाता है शिक्षण, शिक्षण उद्देश्य, ठीक है, त्रिकोणीय, यहाँ पे अधिगम अनुभव, यहाँ पे आपका मूल्यांकन। तो ये त्रिकोणीय मूल्यांकन के अंतर्गत आता है, शिक्षण उद्देश्य, अधिगम अनुभव और मूल्यांकन, ये तीनों आ जाता है। तो यहाँ पे आपका उपयुक्त सभी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सांकेतिक अधिगम संबद्ध है। सांकेतिक अधिगम किससे संबद्ध है? तो ये पारंपरिक अनुकूलन से संबद्ध है। यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक अच्छे पाठ्यक्रम को होना चाहिए। तो पाठ्यक्रम शिक्षा का आधार है, अतः पाठ्यक्रम को विद्यार्थी केंद्रित होना चाहिए, ठीक है, विद्यार्थी केंद्रित होना चाहिए। डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला है, विरोध की अवस्था होती है। तो स्टेनले हॉल के अनुसार विरोध की अवस्था कौन है? किशोरावस्था। यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है, किंडरगार्टन विधि किस आयु सीमा के बालकों के लिए है? तो किंडरगार्टन विधि किसने दिया था? फ्रावेल ने दिया था और इन्होंने चार से लेकर के आठ वर्ष तक के बालकों के लिए ये उपयोगी बताया है। यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला है, स्टेनले हॉल ने किशोरावस्था को कितने तत्वों के रूप में परिभाषित किया है? चार तत्वों के। वो चार तत्व कौन कौन से हैं? संघर्ष, तनाव, तूफान, विरोध। ठीक है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जलोटा बुद्धि परीक्षण है। तो जलोटा बुद्धि परीक्षण जो है ये सामूहिक बुद्धि परीक्षण के अंतर्गत आता है, व्यक्तिगत नहीं, सामूहिक। ठीक है, सामूहिक में कौन कौन से आ जाते हैं? जलोटा बुद्धि परीक्षण, टंडन बुद्धि परीक्षण, मेहता बुद्धि परीक्षण, ये तीनों जो है सामाजिक बुद्धि, सामूहिक बुद्धि परीक्षण के अंतर्गत आ जाते हैं। तो ये जलोटा बुद्धि परीक्षण किसमें आ जाएगा? सामूहिक में आ जाएगा। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अभिप्रेरणा के प्रणोद न्यूनता के सिद्धांत के प्रतिपादन कौन से, कौन है? प्रणोद न्यूनता के सिद्धांत के प्रतिपादक तो ये है लियोनार्ड हल। इसका पूरा नाम है क्लार्क लियोनार्ड हल। ठीक है, यहाँ पे भी ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the moral judgement of the child नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो the moral judgement of child पुस्तक के लेखक हैं आपके कौन से हैं? तो जीन पियाजे हैं। यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है, यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। और इसी पुस्तक में उन्होंने अपने नैतिक विकास के सिद्धांत का उल्लेख किया था, तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा।